तो गईज आपको आटजीकर केस के बारे में तू पता ही होगा जहाँ पर 31 एर्स ओल्ड लेडी डॉक्टर के साथ कितनी घिनोनी एन हाटब्रेकिंग इंसिडेंट हुआ लेगिन क्या आपने कभी सोचा है ऐसी घिनोनी हरकते हमारी इंडिया में ही सबसे ज्यादा क्यों होता है इसका सीधा सा जवाब है हमारी इंडिया का आईन्य वस्ता जी हाँ इससे रिटेड मैक्स्टर ने अपने ट्वीटर पे एक वीडियो पोस्ट किया जहाँ पर वो नॉर्मल सा हवलदार हो चाहे इसेचो और पूजा क्यटकर केस के बाद तो ये भी कंफर्म हो गया कि आईएस आईपियस भी करप्ट होते हैं यहाँ पे अगर कुछ भी गुना होता है अगर इलीट के दवारा होता है तो सबसे पहले चीज़ जो होती है वो होती है सबूत करने के और इसमें ये कामियाब हो भी जाते हैं सबसे पहली चीज़ ये होती है ये केस को डाइवर्ट कर देते हैं उसको सुसाइड बता देंगे कुछ से कुछ बता देंगे और केस को क्लोस कर देंगे चाहे इसे पहले ये पूने वाला केस ले लो जहाँ पे पुलिस ने बहुत ही खूबी से आरोपी को बचाना कि कोशिश की थी फिर यह BMW वालत केस ले लो Mumbai का जहां भी हुआ था वहां पर भी पुलिस वालों ने बचाने की कोशिश की थी आरोपी को फिर यह कुलकाता वालत केस जहां परी सीधा डिक्लेटर कर दिया इन्वेस्टिगेट करते हैं उसके बाद धिरे-धिरे करके केस चला फिक पता चला आरोपी आया और जो पहला आरोपी आया वो निकला बली का बकरा अब उसने भी नोटेंगे शुरू कर दी अब उसने नोटेंगे शुरू की तक ही सबूत मिटाने के लिए टाइम मिल सके अब उनके पास क्या उपाए था ट्रक भरके लोने गुंडे भेश दिया लिटरले ट्रक में बहुत सारे गुंडे आये हमले करने शुरू कर दिये अब ये क्यों करतेंगे लोग इसका एक सिंपल सा फैक्ट बताता हूँ देखो किसी प्रोटेस्ट के अंदर अगर आप वा प्रचाना होता है तो एक तरीकी से देखा जाना पूरी तरीकी से चो लौ एन ओरर ने इंडिया का वो बहुत ही घटिया है ये जो कानून इंडिया का इंदर ये सिर्फ गरीब हो गली है अमीरों को इससे घंटा फरग नहीं पड़ता अगर आप अच्छे इलीट क्लास में मतलब है आपके पास पैसा, कनेक्शन और पावर है तो आपके उपर इंडिया का कानून लगेगा ही नहीं आप कुछ भी करके बच जाते हो आप किसी को गाड़ी से उड़ा दो तब भी आपका कुछ नहीं होगा आप किसी के साथ कुछ भी उल्टा सिदा कर दो तब भी मैं ही बताता हूं इमानदारी से अगर सूशल मीडिया और पबलिक प्रेशार ना होता तो ये शायद कभी कोई जो आम इंसान हो इसको थोड़ा सा इंसाफ नहीं मिलता यार